रात के तीन बजे थे। Sanjay Roy ने बताया काला सच, Doctor Murder Case की पूरी कुंडली इस वीडियो के जरिए आप देखिए आखिर तक। वेस्ट बंगाल के RG Kar हॉस्पिटल में पीजी सेकेंड ईयर की छात्रा की मौत के बाद देश में बवाल मचा हुआ है। हर नागरिक के जहन में गुस्सा है। कैसे हॉस्पिटल के लिए पुलिस वेलफेयर का काम करने वाले ने लेडी डॉक्टर के साथ दरिंदगी की। हॉस्पिटल के मेन गेट की सीसीटीवी और डेड बॉडी के पास पड़े आरोपी Sanjay Roy का ब्लूटूथ सामने नहीं आता तो उसका बच निकलना तय माना जा रहा था। घटना की हर कड़ी खुल चुकी थी। आरोपी गिरफ्तार हो चुका है, हॉस्पिटल के प्रिंसिपल का तबादला हो चुका है और केस हाईकोर्ट पहुंच चुका है। पर उस काली रात की टाइमलाइन और पुलिस वेलफेयर के मेंबर की काली करतूत के बारे में आज एक एक करके हम खुलासा करने जा रहे हैं। पांच से आठ अगस्त इस तारीख को Sanjay Roy police welfare society की बैठक में शामिल होने के लिए खड़गपुर गया था। आठ अगस्त को क्या हुआ? आठ अगस्त की सुबह कोलकाता आने पर संजय सीधा RG Kar हॉस्पिटल पहुंचा। वहां वो ब्रोकर के तौर पर काम करता था। मरीजों की भर्ती में मदद करवाने की वजह से उसे RG Kar हॉस्पिटल में वो बेरोक टोक आ जा सकता था। सीसीटीवी फुटेज से पता चलता है कि गुरुवार को मरीज भर्ती होने के बाद अस्पताल से चला गया और देर रात वो वापस लौटा। आठ अगस्त को ही क्या हुआ? रात के लगभग ग्यारह बजे उसी मरीज के एक्सरे में मदद करने के लिए RG Kar अस्पताल लौटा। मरीज के परिवार के साथ कुछ मिनट बिताने के बाद संजय अस्पताल से चला गया। अब बताती हूं नौ अगस्त को क्या हुआ। संजय एक अन्य मरीज की मदद करने के लिए लगभग एक बजे अस्पताल लौटा, जिसकी सर्जरी नौ को ही होनी थी। फिर रात में ही उसने अस्पताल के पीछे बिल्डिंग में रोगी के एक रिश्तेदार के साथ शराब पी। वहां मरीज के परिवार से वो पैसे भी लेता था। नौ अगस्त सुबह तीन बजे, करीब तीन बजे संजय हॉस्पिटल के चेस्ट फिजिशियन थर्ड फ्लोर पर लौटता है। कुछ ही समय के बाद वो सेमिनार हॉल में घुसता है, जहां लेडी डॉक्टर आराम कर रही थी। आरोप है कि उसके साथ कथित तौर पर रेप कर हत्या कर दिया। करीब चालीस से पैंतालीस मिनट बाद संजय सेमिनार हॉल से हड़बड़ाया हुआ से निकलता है। नौ अगस्त सुबह चार बजकर तीस मिनट सीसीटीवी फुटेज में संजय सुबह चार बजकर सैंतीस मिनट के आसपास अस्पताल परिसर से बाहर निकलता दिखा। वो वहां से बैरक में वापस आ जाता है। उसी सुबह सीसीटीवी फुटेज को देखने के बाद और उसकी संदिग्ध गतिविधियां देखने के बाद कोलकाता पुलिस Sanjay Roy को बैरक से गिरफ्तार कर लेती है। नौ अगस्त शाम लंबी पूछताछ के बाद पुलिस ने अपराध के सिलसिले में रेप और हत्या के आरोप में Sanjay Roy को गिरफ्तार कर लिया।